असलाम जरफ उलएक्तल है。」 और क्या लटी है, शबश दोस्तों को, फ्रेंडस को लगहों को हमारा प्यारा सलाम हमारे वहाई हैं, जो हो पोल्ग मैंम कि अधराशबा हूएद्स, यो इस तरह आव है और बादू लोग का। कि देख लो यह हमारे भाई साद पहले है और यह देख लो इस तरह है जो कि इधार फरसा और सरल रखा हुआ है जो कि चटाई भी बोलते हैं और कालीन का है टीया किंटारी ओर कि फरसा बोलते हैं यह डेखो सब लगा हुआ है जारी पुर का जरी भर सब्सक्तरों कनो सब्सक्रा समय आमीर को बले न रहे लेकिन अपने बैटने के लिए एकदम लगा दिये आप सोच नहीं सकते आप देखे भी नहीं होंगे साइद कोई देखा हो तो देखा हो तो भीया इसमें कौन-कौन लोग बढ़ते हैं आते हैं आथ में सांग को इस बचले के अपना जब लेटिकावास से अब है दू घंटा भाईट के अपने चले जाते हैं बदोग का करते नहीं लुकान करते होंगे अव्य कोग से से बच्चे मजाक करते हैं इसे ही चलते रता है सब बदू लोग का जंगल वाले लोग का इस तरह है बागी घर उधर है घर पे समझ लोगी अच्छा ही इस तरह रहा था है यह तो सब के लिए है समझ लोग इधर यह सब बाहर में हावा चल ला है तोड़ा हमारा भी सपोट किया करो यार आप लोग तो हमारा सपोट करते ही तोड़ा करो सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करते रहो और देखते रहो थोड़ा हमको भी अच्छा लगे तो भी हम दोड़े थोड़ा है बहुत दूर उत्ता का आना पड़ता है देखो रखा है जो बजडा है बजडा अगले साल का कटा हुआ बजडा मेरा बहुत भा करते हैं हमारे बाई साहब जो की बोरक पोट जिला से हैं मजरे में प्याज है खाने होने के लिए अपने हलका फोलका साख सब्जी बनाने के लिए लगाए रत्ते हैं लोग होदा मिर्चा है और यह सब पौधा है जो की उच्छाओ के लिए और खुपसूरती के लिए लगाया रहता है शड़कों पे आप लोग देखे होंगे सब्जी में शड़कों पे लगाया जाता है कटिंग किया जाता है इधर कटिंग ओटिंग वाली बात नहीं है बस ऐसे लगा दिया गया है तो यही है विजिया इसे देख लोग सम मिर्चा है मिर्चा फारा भी है कि देखो मिर्चा फार लिया है यह मिर्चा इधर प्याज बहुत बड़ा मजरा है इसमें हर चीद लगा कि अपने खाने के लिए लगाया जाता है आप लोग देखी रहे हैं अवा बचल लाए बड़ा वीडियो और अच्छा लगे तो लाइक किया करें और ऐसे मजरे देखते रहे हैं और भी जाते रहेंगे आते रहेंगे दिखाते रहेंगे आप लोग के लिए तो यही साही है सब चलो ओके हमारे भाई शाह भाई जो कि टामाटर पा गए है अपना खा रहा है देशी तरीका से मजरे में काम करने वाले लोग को यही सब फायदा रहता है एदम देशी चीज खाते रहो और खिलाते रहो सवधी लोग को